मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं आपकी पूजा मैम आप सभी का शांतिकुंज ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत करती हूँ। तो बच्चों, आज आपका हिंदी का पीरियड है, ठीक है? और हिंदी के पीरियड में आज हम पढ़ेंगे हिंदी व्याकरण, ठीक है? तो सभी स्टूडेंट्स तैयार हो जाइए। आज के हिंदी व्याकरण में आपको मैं पढ़ाऊँगी आपको संज्ञा। संज्ञा जिसको इंग्लिश में हम क्या कहते हैं? नाउन। स्टूडेंट्स, संज्ञा क्या होती है? संज्ञा के बारे में चलिए मैं आपको समझाती हूँ। आप यहाँ पे देखिए पिक्चर्स देख रहे हैं कि ये जो पिक्चर है ये किसका है पिक्चर? चिड़ियाघर का दिख रहा है आपको। तो देखिए यह एक चिड़ियाघर का चित्र है। चिड़ियाघर में शेर, हाथी, जिराफ, ऊदबिलाव आदि जानवर हैं। इनके अलावा वहाँ बच्चे तथा पेड़ पौधे भी दिखाई दे रहे हैं। बच्चों के चेहरे पर खुशी तथा विस्मय का भाव भी है। ठीक है, आप देख रहे हैं, जो आप यहाँ देख रहे हैं उसी के बारे में बता रहे हैं आपको। चिड़ियाघर शेर, हाथी, जिराफ, ऊदबिलाव, बच्चे, पेड़ पौधे, खुशी, विस्मय सभी किसी न किसी वस्तु, स्थान, प्राणी अथवा भाव के नाम है। हमारे आसपास पाई जाने वाली वस्तु, स्थान अथवा प्राणी का कोई ना कोई नाम अवश्य होता है। अपनी कक्षा में देखिए आप इसमें क्या-क्या देखते हैं। कक्षा में आप मेज, कुर्सी, श्यामपट्ट, खिड़कियाँ, दरवाजे, बिजली का पंखा तथा अपने सहपाठियों को देखते हैं। व्याकरण में नाम को ही संज्ञा कहते हैं, यानी कि वे शब्द जो किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, प्राणी या भाव के नाम का बोध कराते हैं वे संज्ञा कहलाते हैं। इसका मतलब बच्चों क्या हुआ? संज्ञा का मतलब कि आप, मैं, जो हमारा नाम ले रहे होते हैं ये सब क्या है? संज्ञा है। किसी भी स्थान का नाम आपका संज्ञा है, किसी भी वस्तु का नाम संज्ञा है, किसी भी जानवर का नाम संज्ञा है, कोई भी भाव हमारा संज्ञा है। तो इसलिए कहा जाता है कि किसी भी नाम, व्यक्ति, व्यक्ति, वस्तु, स्थान या प्राणी के भाव को हम संज्ञा कहते हैं। अभी आपको मैं एग्जाम्पल देके समझाऊंगी तो आप अच्छी तरह से समझ जाएंगे। संज्ञा के भेद, संज्ञा के कितने भेद होते हैं? संज्ञा के तीन भेद होते हैं। पहला व्यक्तिवाचक संज्ञा, दूसरा जातिवाचक संज्ञा और थर्ड है आपका भाववाचक संज्ञा। ऑलराइट, सबसे पहले हमारा आता है व्यक्तिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होते हैं? किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु अथवा प्राणी के नाम का बोध कराने वाले शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाते हैं, जैसे स्वामी विवेकानंद, ताजमहल, हिमालय, गंगा आदि। इसका मतलब बच्चों व्यक्तिवाचक संज्ञा वो होता है जो अपने आप में एक होता है, सिर्फ अकेला होता है। जैसे किसी का नाम आप ले लीजिए, कोई भी राम, रोहन, सोहन कोई भी होगा, वो अपने आप में एक है, उसके जैसा कोई और हो नहीं सकता।
हिमालय, ताजमहल, गंगा, ये नदियाँ हैं। ये नदियाँ अपने आप में सिर्फ़ एक ही होती हैं, इनके अलावा कोई और नहीं हो सकती हैं। उसी प्रकार रास्ते हैं, कोई नाम है आपका तो ये लखनऊ है, कानपुर है, बरेली है, तो ये सब क्या है हमारे? ये सब हमारे व्यक्तिवाचक संज्ञा है, ठीक है। देखिए आपके पास ये उदाहरण दिए हैं कुछ दिनों के नाम, ये आपके हैं, नदियों के नाम, व्यक्तियों के नाम, देशों के नाम, इमारतों के नाम, त्योहारों के नाम। तो ये सब हमारे क्या हो गए? ये सब हमारे व्यक्तिवाचक संज्ञा हो गए। ऑलराइट स्टूडेंट, उसके बाद आता है जातिवाचक संज्ञा, यानी कि कॉमन नाउन। जो संज्ञा शब्द पूरी जाति का बोध कराते हैं उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे फूल, लड़का, पेड़, घर आदि। यानी कि अब देखिए फूल कहा, फूल का मतलब गुलाब का फूल भी हो सकता है, कमल का भी हो सकता है, कनेर का भी हो सकता है, सूरजमुखी का भी हो सकता है। लड़का, लड़का कोई भी हो सकता है, लड़का काला गो लड़का, बड़ा लड़का, छोटा लड़का, गंठा लड़का, लंबा लड़का, कुछ भी हो सकता है। लड़का का मतलब बहुत कोई भी लड़का। पेड़, पेड़ में आम का पेड़, जामुन का पेड़, इमली का पेड़, कोई भी पेड़, यानी कि एक जाति को संबोधित कर रहा है पेड़। पेड़ का मतलब सबको बता रहा है, लड़का मतलब सब तरह के लड़कों को बता रहा है। उसी तरह से घर, घर लकड़ी का घर, सीमेंट का घर, कच्चा घर, पक्का घर, तो हमारे ये सब क्या हो गए? जातिवाचक संज्ञा हो गए। कुछ अन्य उदाहरण देखिए, जैसे घोड़ा, घोड़ा भी अलग तरीके होते हैं। घोड़ा काला है, सफ़ेद है, छोटा है, बड़ा है, लड़की है, नदी है, कुत्ता है, फल है, पहाड़ है, दुकान है आदि। ये सब हमारे क्या है? जातिवाचक संज्ञा के उदाहरण हैं। ठीक है, आपको समझ में आ गया अच्छी तरह से। उसके बाद नेक्स्ट हमारा भाववाचक संज्ञा, यानी कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन। जिन संज्ञा शब्दों से किसी भाव, गुण या दोष अवस्था का बोध होता है उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं, जैसे क्रोध, प्रेम, बुढ़ापा, दर्द, दया, खुशी आदि। और इसके एग्जाम्पल आपके देखिए कुछ और भी हैं, जैसे कि मिठास, प्यार, जवानी, बुराई, अच्छाई, शत्रुता, मित्रता, ऊंचाई, लंबाई, ताजगी, बचपन आदि। ये सब हमारे क्या है? भाववाचक संज्ञा, मतलब कि वो जो हमको दिखाई नहीं देते हैं। आपका अगर, अगर कोई गुण है वो आपको दिखाई नहीं देगा, आपके गुण आपकी प्रतिक्रिया से नजर आता है, तो वो हमारे क्या कहलाते हैं? भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आज हमने तीनों आपकी संज्ञाओं के बारे में पढ़ लिया। अब आपको क्या करना है, आपको देखिए ये दे रखा है, निम्नलिखित वाक्यों में से संज्ञा छांट कर लिखनी है। जैसे से शेर दहाड़ रहा था, तो इसमें हमारा क्या संज्ञा हो गई? शेर। तो शेर को हम लिख देंगे, वो हो गया आपका संज्ञा। संज्ञा। वह दिल्ली चला गया, तो हमारा दिल्ली अपने आप में अनोखा है, अकेला है, तो दिल्ली हमारा संज्ञा हो गया। अंकित चीख रहा है, तो अंकित हमारा क्या हो गया? संज्ञा हो गया। सोहन मेरा भाई है, तो सोहन और भाई आपके दोनों क्या हो गए? संज्ञा हो गए, क्योंकि भाई मतलब कोई भी भाई चलेगा, तो इसलिए भाई भी हमारा संज्ञा है।
उसके बाद देखिए, जातिवाचक संज्ञा शब्दों के लिए दो दो व्यक्तिवाचक संज्ञा लिखो, यानी कि पशु। पशु में आप कुछ भी लिख सकते हैं, शेर, चीता। स्थान, आप स्कूल भी लिख सकते हैं, लाल किला लिख सकते हैं, कश्मीर लिख सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं। सब्जी, आलू, टमाटर, फल, कुछ भी लिख दीजिए, सेब, आम, व्यक्ति व्यक्ति में आप किसी का नाम लिख दीजिए, राम, सीता, घर, लकड़ी का घर, कच्चा घर, ठीक है? निम्नलिखित वाक्यों में रंगीन शब्दों का संज्ञा भेद पहचान कर लिखो। अब देखिए आपको बताना है कि कौन सी संज्ञा है। सीमा झूला झूल रही है, तो सीमा क्या है बच्चों? अपने आप में एक है, अनोखी है, उसकी ऐसा कोई और सीमा नहीं हो सकता। तो सीमा हमारी क्या हुई? व्यक्तिवाचक। उसकी खुशी की कोई सीमा नहीं, तो खुशी हमारी क्या होगी? एक भाव है, मतलब पता लग रहा है कि कोई खुश है, तो खुशी है, तो इसलिए हमारा क्या हो गया? ये भाववाचक संज्ञा हो गया। एक चिड़िया उसको देख रही है, तो चिड़िया हमारी क्या है बच्चों? चिड़िया तो बहुत सारी होती है, चिड़िया में हमारे कबूतर और तोता कुछ भी आ सकते, तो चिड़िया हमारी जातिवाचक हो गई। रामू पेड़ लगा रहा है, तो रामू एक लड़का है, तो रामू है, तो इसलिए हमारा क्या हो गया? रामू आपका व्यक्तिवाचक हो गया, ठीक है। अब आपका देखिए सही के सामने राइट का निशान। व्याकरण में नाम को क्रिया कहा जाता है, तो ये गलत है, इसको आप रॉन्ग कर देंगे। जातिवाचक संज्ञा शब्द पूरी जाति का बोध कराते हैं, ये हमारा सही है। भाववाचक संज्ञा गुण दोष का बोध कराती है, ये भी हमारा सही है। लड़का व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्द है, नहीं, लड़का हमारा जातिवाचक है, तो ये हमारा रॉन्ग हो गया। ऑलराइट, ये प्रश्न उत्तर है, आप लोग कर लेंगे। संज्ञा की परिभाषा व भेद आप अगर वीडियो ध्यान से देखेंगे तो आपको पता लगेगा। आप लोग आंसर लिख लीजिएगा। भाववाचक संज्ञा किसे कहते हैं मैंने आपको पढ़ाया, वो लिख लीजिएगा। व्यक्तिवाचक लिखवा दिया। अगर आप वीडियो नहीं देखेंगे तो बच्चों आप उत्तर नहीं लिख पाएंगे, इसलिए वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा। ऑलराइट स्टूडेंट्स, और आपको कॉपी में इससे अच्छी तरह से सुंदर सुंदर हैंड राइटिंग में काम करना है। कौन सी कॉपी में करेंगे आप? अपनी हिंदी सेकंड की कॉपी में, हिंदी व्याकरण की कॉपी में। सब अपना काम कंप्लीट रखिएगा, ये आपके एग्जाम में भी आ सकता है। ऑलराइट स्टूडेंट, ओके स्टूडेंट, हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। बाय।